नमस्कार मित्रों आजी के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का आजी का दिन यणी की 11 अक्टूबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा आजी के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा अगर आप ये साड़ी बाते जानना चाहते हैं तो इस वेडियों को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें मित्रों इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके घर पड़ीबार के बारे में मित्रों घर पड़ीबार के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार है दोस्तों आज के दिन अगर आपके घर पड़ीबार में कोई विक्ती आपसे कुछ उम्मीद करता हो तो आज के दिन अपने घर बालों के उम्मीद पर आपको खरा उतरना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके घर पड़ीबार में प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय आपका शात अवश्य देगा आज से पहले अगर आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपका नोक जोख आपका मतभेद हो गया था तो आज के दिन अपने प्रेम संबंध को आपक मजबूत करना होगा मित्रों अगर आपके कामकाज आपके काड़ च्छत्र की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा दोस्तों आज के दिन अगर आप अपने कामकाज में अपने काडिय च्छत्र में कोई पडिवर्तन, कोई बदलाव करना चाहते हैं तो पडिवर्तन के द्रिष्टी कौनसे आपका शमय आपका शात नहीं देगा मित्रों आप में से जो भी जातक, जो भी दर्सक नौकडी करते हैं, जौब करते हैं तो आज के दिन अपने नौकडी के छित्र में आपको लापडवाही करने से बचना होगा क्योंकि आज के दिन अगर आप लापडवाही करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा तो इसके बाद बात करते हैं आज के दिन के अनोखे टोटके भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक के बारे में मित्रों आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है लाल और मैरून आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है नो यनी की नाइन इसके बाद बात करते हैं आज के दिन के अनोखे टोटके के बारे में दोस्तों आज के दिन आप सफेद चंदन की जर को नीले वस्तर में लपेट कर अपने पास रखें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदर हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद